आगे बढ़ेंगे जहां सलमान के घर लॉरेंस बिश्नोई के नाम से पहुंची कार। लॉरेंस बिश्नोई के नाम से कैब बुक कराई गई थी। सलमान के घर कैब भेजने वाला गिरफ्तार हो गया है। गाजियाबाद से एक आरोपी गिरफ्तार हुआ है। दो दिन की पुलिस कस्टडी में आरोपी अभिनेता सलमान खान के घर के बाहर फायरिंग हुई। मामले में गाजियाबाद का कनेक्शन सामने आया है। mumbai police ने गाजियाबाद से एक बीस साल के युवक को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार किए गए युवक ने अभिनेता सलमान खान के घर गैलेक्सी अपार्टमेंट से बांद्रा पुलिस स्टेशन तक लॉरेंस बिश्नोई के नाम से ओला कैब बुक की थी। ओला कैब का ड्राइवर जब सलमान खान के घर के बाहर पहुंचा और वहां के गार्ड को बुकिंग के बारे में बताया तो गार्ड ने तुरंत इसकी जानकारी पुलिस को दी। पुलिस ने बताया कि आरोपी को दो दिन के लिए बांद्रा पुलिस की हिरासत में भेज दिया गया है। जानकारी के मुताबिक युवक ने प्रैंक किया था। बता दें कि बॉलीवुड के सुपरस्टार सलमान खान के घर गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर बीते चौदह अप्रैल को सुबह पांच बजे के करीब फायरिंग की गई थी। उनके घर के बाहर पांच राउंड की गोलियां चली थी। पुलिस ने फायरिंग करने वाले दोनों आरोपियों को गुजरात के भुज से गिरफ्तार कर लिया। सलमान के घर के बाहर फायरिंग के मामले में जेल में बंद गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई के भाई का नाम सामने आ रहा है। एक पोस्ट सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही है जिसमें यह दावा किया जा रहा है कि सलमान के घर पर हमला लॉरेंस बिश्नोई के भाई अनमोल बिश्नोई ने करवाई है। बता दें, पिछले साल मार्च में सलमान के ऑफिस में एक ईमेल आया था जिसमें बिश्नोई गैंग ने उन्हें जान से मारने की धमकी दी थी। और ये तीन तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर। चौदह अप्रैल की तस्वीर जब गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर दो युवक आए और पांच राउंड की फायरिंग कर फरार हो गए। ये दूसरी तस्वीर सोलह अप्रैल की है जब गुजरात के भुज से दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया। और ये तीसरी तस्वीर जिस युवक ने कैब भेजी उसे भी गिरफ्तार कर लिया गया है। तो ये तीन तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर और इन्हीं तीन तस्वीरों के आधार पर पुलिस आगे की जांच कर रही है। और जैसे जैसे जांच आगे बढ़ेगी जाहिर सी बात है तमाम खुलासे होंगे। पिछले साल की बात कर ले तो पिछले साल सलमान खान को एक ईमेल भी गया था लॉरेंस बिश्नोई के नाम से जिसमें मारने की धमकी दी गई थी। उसके बाद सुरक्षा बढ़ा दी गई थी और उसके बाद जब चौदह अप्रैल को गोलियां चली उसके बाद भी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई सलमान खान की। सोलह अप्रैल को गिरफ्तारी की गई उन्हीं दोनों आरोपी की जिन्होंने गैलेक्सी अपार्टमेंट के बाहर पांच राउंड की फायरिंग की। हालांकि पुलिस लगातार पूछताछ कर रही है। लॉरेंस बिश्नोई के भाई का नाम इसमें सामने आ रहा है। फिर से एक घटना हुई, कैब भेजी गई और इस युवक को गिरफ्तार कर लिया गया जिसने कैब भेजी थी।